से कैं छुए कि अ कि को छिवा मंखर राशी वालो के लिए वैसे तो हम बात कर रहे हैं साड़े साथी चल रही है लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं गुरू के गोचर की फिलाल, इट मिंस अप्रेल के पहले पहले गुरू कोई लाब देखे जाने वाले, आप यदि कोई अभी, आपका कोई प्रॉफिट रुका हुआ है, मतलब इन्वेस्मेंट कर रखा है, तो आप एक मेजर प्रॉफिट होने वाला है, मैं कहा हूँ गुरू सेकंड हाउस में है अप्रेल में ट्राजिट कर रहे हैं, बट अप्रेल जाने से पहले आपको नेक्स्ट येर, जन्वेरी टु मार्स की बीच में मेजर प्रॉफिट होने वाला है, ये काफी एक अच्छा साइन बता रहा है मकर राशी वालों के लिए, अब गुरू लेकिन थार्ड हाउस में जाने वाल है अप्रेल से, तो गुरू का थार्ड हाउस में गोचर कहीं ने कहीं, आने वाला टाइम आपके लिए थोड़ा सा चैलेंजेस बढ़ने वाले हैं, आपको अपनी स्कील पर ध्यान देना पड़ेगा, अपने काम पर फोकस करना पड़ेगा, करियर के लिए ये थ हाउस को देख रहे हैं, तो वो हाईर एजुकेशन, ओवराल एजुकेशन के लिए काफी अच्छा समय है, शादी के लिए अभी बिलम हो रहा है, शादी नहीं हो पारी, रिष्टे नहीं आ रहे हैं, तो आप गुरू थार्ड हाउस में जब आते हैं, तो शादी के योग ब है, तो आपकी वो अप इच्छा पुरी हो जाएगी, और फिर हम बात करें, तो गुरू यहाँ पर शादी के स्थान को देखने, शादी होगी, आपका प्रमोशन कहीं ने कहीं यहती रुका हुआ है काफी टाइम से, तो प्रमोशन होने वाला है, हो सकता है, सैलरी इंक्रीम मेरिज लाइफ में जो कॉन्फ guit्स आ रहे हैं, तो भो मेरिज लाइफ में जो कॉन्फ़ट्स आ रहे हैं, वो खतम हो जाएगे, रिजॉल हो जाएगा, यदि को यसी सिधी बंट्री है टीवोर्स की, तो वो नहीं होगा, और वो परॉलमशन सब्सक्राइब तो आपके जीवन में गुरु आने वाले हैं या यूँ कहें आप किसी एस्ट्रोजर से भी मिल सकते हैं तो आपको जो आपको religious value बताएगा आपका expansion होगा अध्यात्म के प्रति और फिर हम बात करें तो यहाँ पर आपका थाग्य कर स्थान है नाइन हाउस तो आपका लक्त जो साथ नहीं दे रहा है वो लक्त साथ देगा लंबी यात्राय होने वाली विद्देश जाने का योग है तो वो बनता है फिर यहाँ पर गुरू 11th house को देख रहे हैं मतलब आपके बड़े भाई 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 से यदि कोई संबंद खराब थे तो आप संबंद मदूर हो जाएंगे और आप उनके प्रति ध्यान भी देंगे और आपके लाब को बढ़ाने वाले गुरू या आपकी गुरू का गोचर अच्छा है लेकिन यहाँ पर रेमेडी की आउशक्त पड़ेगी next after the April कि आप डेली नहाते वक्त बाल्टी में एक चुटकी हल्दी की चुटकी डाले और उससे इस्दान करें तो भी गुरू के निगेटिव पल नहीं मिलेंगे और एवरी हस्दिल प्रफ हाँस में जब राहू आते हैं तो कहीं नहीं आपके आप इमोश्टली कनेक्ट हो जाओगे अपने माता से अपने घर से आप अपने घर में कुछ नया रिनोवेशन करें और या कुछ ने कुछ एक्सपांशन करोगे या हो सकता है आप कोई नई चीज घर में खरीद के लाएं जिससे घर की शोबा बड़े और राहू विदेश का कारा के तो कहीं न कहीं जो आपके परिवार से कोई फॉरेन गया होगा तो वो यहां पर आने वाला है और यहां पर आने वाला है आप से मिलने तो अब बात करें तो आप एक और आल प्रॉपर्टी में आपके 450 उने वाला है लेकिन एक चीज में जरूर कहुआ होगा कि फोर्थ हाउस में राहू आते हैं तो आप प्रॉपर्टी जब भी लेने जाए तो काफी नई प्रॉपर्टी लेने जाए तो जल्द भाजीना करें उसमें प्रोड़ा सोच विचार कर फिर करें ताकि करें पेपर तो यहां पर यह precaution दिया जाता है या यहां पर यह remedy दी जाएगी कि आप अपने काम पर पूरा focus करें तो कि K2 opportunity लेके आने वाला है बट आपका focus नहीं होगा तो opportunity आके चली जाएगी तो आप अपने काम के पर फोकस करें और कहीं भी लापरवाई ना करें मतलब काम को पूरे time पर करें जो time limit है तो केटू के result positive मिलने वादे हैं और यहां पर एक remedy मैं बात करूं केटू की तो ताइग केटू positive हो जाए तो गंडपती अथरुशिष का अब बात करें शनी की तो obviously शनी की साड़े साथी से गुजर रहे हैं मकर राशी वाले दूइत्य चरण चल रहा है अप्रेल से उनका साड़े साथी का तीसरा चरण शुरू हो रहा है मतलब जाते जाते शनी महाराज रिलीव करने वाले है और जो अभी तक साड़े साथी की स अबने वाली जीवन में यहां पर बैटके मुझे लगता है कि आप अपको अपने जो मनी हैं सेविंगे उसके प्रती भी ध्यान रखना चाहिए और कुटुम के प्रती जो है उसके प्रती भी ध्यान रखना चाहिए और यदि आप हैल्प बॉइट की बात करें तो आपको आखों का मतलब आखों को प्रॉपर वाश करें डेली बेशते और दातों का भी ध्यान रखें अधर्वाइस जातों का ट्रेट्मेंट आपको लेना पौँ सकता है आरे वाले डाईगे तो यहां पर शनी की रेमेडी जरूर करना चीए क्योंकि साड़ा साथी चली रही है औ सेटर्डे आप शनी मंतिर जाएं वहां गरीबों की सेवा करें सेटर्डे को हो सके तो आप एक काला कपड़ा ले और उसमें सरसों का तेल थोड़ा सा काली दाल जो होती है और एक कील और एक सिक्का यह बान कर इसी गरीब को दान करें एवरी सेटर्डे और खासकर शनी के उसमें कहते हैं आप कि आपको हनुमान जी की शरण में भी जाना चाहिए तो भी शनी की समस्या में रिलीव मिलता है और दान पुन्ने जितना करेंगे अपने काम को प्रॉबर टाइम पर करेंगे उतना आपको शनी के ब्लैसिंग्स मिलेंगी तो यहां पर मकर राशी वालो झालो झालो ।